नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं रितेश कुमार सिंह आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं ब्रह्मास्मि की पूरी इंटेलेक्चुअल टीम की तरफ से। ठीक है, इंटेलेक्चुअल यानी कि बौद्धिकता की आज हम लोग बात करेंगे और आज जो हम बात कर रहे हैं 26 अप्रैल के दिन World Intellectual Property Day के तौर पे हम इसको मनाते हैं। अब थोड़ा सा हम इस पीपीटी के माध्यम से देखने की कोशिश करेंगे कि आखिर वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल जो डे है वो हम क्यों सेलिब्रेट करते हैं, ये होता क्या है। बाकी तो वैसे अगर बहुत ज़्यादा डिटेल अगर आपको पढ़ना है तो ये एक तरीके से साइंस एंड टेक्नोलॉजी का सेक्शन है जिसमें हम लोग World Intellectual Property days के बारे में या World Intellectual Day के बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं। तो चलिए यहां से हम शुरू करते हैं और यहां पे डिस्कस करेंगे कि प्रतिवर्ष 26 अप्रैल यानी कि आज की तारीख की हम बात करेंगे 26 अप्रैल को, तो प्रतिवर्ष 26 अप्रैल को विश्व बौद्धिक संपदा दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को मनाने की शुरुआत विश्व बौद्धिक संपदा संगठन यानी कि World Intellectual Property ऑर्गेनाइजेशन द्वारा 2000 में की गई थी। इसका उद्देश्य नवाचार और रचनात्मक रचनात्मकता को बढ़ावा देने में बौद्धिक संपदा अधिकारों जैसे पेटेंट, कॉपीराइट, ट्रेडमार्क और डिजाइन की महत्वपूर्ण भूमिका के बारे में जागरूकता फैलाना है। कहने का मतलब यह है कि जब आप इंटेलेक्चुअली कोई चीज आ, मतलब कि डिस्कवरीज करते हैं, ठीक है, इन्वेंशन करते हैं, तो उसको आपका राइट मिलता है और उसके लिए रॉयल्टी भी मिलती है। वही चीज यहां पे बोल रहा है कि नवाचार यानी कि इनोवेशन की हम बात कर सकते हैं। अगर मान लीजिए कि आपने किसी भी सेक्शन में कोई इनोवेशन किया, इनोवेटिव कार्य किया, तो उसके लिए उसका श्रेय आपको जाना चाहिए, उसकी रॉयल्टी जो है वो आपको मिलनी चाहिए। तो नवाचार और रचनात्मकता यानी कि क्रिएटिविटी को बढ़ावा देने में, तभी तो बढ़ावा देगा, तभी तो बढ़ावा ये होगा, उस चीज को बढ़ावा मिलेगा। तो बोल रहा है कि नागरिक रचनात्मकता को बढ़ावा देने में बौद्धिक संपदा अधिकारों जैसे पेटेंट, कॉपीराइट, ट्रेडमार्क और डिजाइन की महत्वपूर्ण भूमिका के बारे में जागरूकता फैलाना है। इसीलिए ये World Intellectual Property Day मनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले स्लाइड में विश्व बौद्धिक संपदा दिवस के बारे में अगर हम डिस्कशन करेंगे तो विश्व बौद्धिक संपदा दिवस को विश्व आईपी दिवस, Intellectual Property Day के रूप में भी मनाया जाता है। आपको बता दें कि यह दिवस हर साल 26 अप्रैल को मनाया जाता है। यह दिन रचनाकारों यानी कि जो क्रिएटिव माइंड के जो लोग होते हैं, आविष्कारकों यानी कि इन्वेंशंस करने वाले और उद्यमियों यानी कि एंटरप्रेन्योर्स को उनके विचारों और कार्यों के लिए सम्मानित करने का अवसर प्रदान करता है। इसी के साथ इसके अलावा यह दिवस बौद्धिक संपदा यानी कि intellectual property अधिकारों के महत्व को भी रेखांकित करता है, जो नवाचार और रचनात्मकता को प्रोत्साहित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इसी के साथ जब हम आगे बढ़ेंगे तो बौद्धिक बौद्धिक संपदा अधिकार क्या है, तो बौद्धिक संपदा अधिकार intellectual property rights वे अधिकार हैं जो रचनाकारों को उनके रचनात्मक कार्यों और आविष्कारों पर नियंत्रण और सुरक्षा प्रदान करते हैं। ठीक है, उनके जो आविष्कार होते हैं या जो रचनात्मकता होती है उसके उनके ऊपर अधिकार और उसी के साथ ही साथ उसको सुरक्षा प्रदान करते हैं। यह एक महत्वपूर्ण, यह एक महत्वपूर्ण प्रक्रिया है क्योंकि वे रचनाकारों और आविष्कारकों को उनके काम से लाभ उठाने में मदद करते हैं। मान लीजिए कि आपने कुछ एक ऐसा इंजन को आविष्कार कर लिया जो कि मान लीजिए कि थोड़ी थोड़ी दूर पर उड़ करके भी पहुंच जाए, सेफ भी हो, तो ऐसी स्थिति में कोई उस उसका और कोई व्यक्ति पेटेंट ना करा ले, उसके ऊपर अपना अधिकार ना जमा ले, इसलिए जिस व्यक्ति ने आविष्कार किया है या जिसकी रचनात्मकता है उसी को उसके ऊपर सुरक्षा प्रदान करने के लिए या उसके द्वारा जो आय होगी उसको रॉयल्टी को प्राप्त करने के लिए इसकी व्यवस्था की गई है, अगर वो अपना पेटेंट करा लेता है तो। तो यही चीज बोल रहे हैं कि आविष्कारकों को उनके काम के लाभ उठाने में मदद करते हैं, वे नवाचार और रचनात्मकता को प्रोत्साहित करते हैं और लोगों को यह जानने का विश्वास दिलाते हैं कि वे अपने कामों का शोषण किए बिना निवेश कर सकते हैं और लाभ कमा सकते हैं। यानी कि जो भी उनकी क्रिएटिविटी है या जो इनोवेशन है उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। यहाँ पे विश्व बौद्धिक संपदा दिवस का इतिहास क्या है इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं। अब चूंकि इतिहास का टीचर हूं तो हर चीज के इतिहास में तो जाऊंगा ही जाऊंगा। तो बोल रहा है कि यह दिन 1970 में विश्व बौद्धिक संपदा संगठन वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना के लिए कन्वेंशन लागू होने की तारीख को याद करता है। यह दिवस बौद्धिक संपदा के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने और रचनाकारों, आविष्कारकों और उद्यमियों द्वारा किए गए योगदान का जश्न मनाने के लिए मनाया जाता है। आईपी में पेटेंट, कॉपीराइट, ट्रेडमार्क, औद्योगिक डिजाइन और भौगोलिक संकेतक जैसे अधिकार शामिल हैं। ठीक है, इसमें क्या क्या है तो पेटेंट है, कॉपीराइट है, ट्रेडमार्क है, औद्योगिक डिजाइन है और भौगोलिक संकेतक जैसे जीआई टैग की हम बात करेंगे जैसे अधिकार शामिल हैं। ये अधिकार रचनाकारों को उनके नए विचारों, आविष्कारों और रचनाओं पर नियंत्रण रखने और उनका लाभ उठाने में मदद करते हैं। इसी के साथ विश्व बौद्धिक संपदा दिवस 2024 की थीम के बारे में बात करेंगे तो अब यहां से इतिहास के साथ साथ अब ये करंट के क्वेश्चन आपसे बन सकते हैं। अगर किसी भी एग्जाम में आप जा रहे हैं आ, मतलब कि अपीयर होने, तो यहां से करंट के क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो बोल रहा है कि विश्व बौद्धिक संपदा दिवस हर साल एक विशेष थीम के साथ मनाया जाता है। यह थीम रचनात्मकता, नवाचार और बौद्धिक संपदा के महत्व के एक विशिष्ट पहलू पर ध्यान केंद्रित करती है। यह दिवस या इस दिवस 2024 की थीम है आईपी और एसडीजी, ठीक है, यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट ग्रोथ, ठीक है, नवाचार और रचनात्मकता के साथ हमारे साझा भविष्य का निर्माण। क्लियर? आगे बढ़ते हैं, बौद्धिक संपदा दिवस कैसे मनाते हैं? तो इस दिवस के दौरान दुनिया भर में कई कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं, जैसे कि सेमिनार, प्रदर्शनियां और प्रतियोगिताएं इत्यादि।
इसी के साथ जब हम आगे बढ़ेंगे तो इस दिवस को आप निम्नलिखित तरीकों से मना सकते हैं। वीपो की वेबसाइट पर जाएं और इस वर्ष के थीम के बारे में जानें, बौद्धिक संपदा के महत्व के बारे में दूसरों को शिक्षित करें, किसी स्थानीय कार्यक्रम में भाग लें, बौद्धिक संपदा से संबंधित कैरियर के बारे में जानें। ठीक है कि आखिर बौद्धिक संपदा से संबंधित क्या-क्या कैरियर है, उसके साइट्स पे आप जा सकते हैं, उसके थीम को देख सकते हैं। ठीक है, और यहां पे बोल रहा है कि इसके महत्व के बारे में दूसरों को शिक्षित करें, जैसे हम आपको बता रहे हैं world intellectual property organisation के तरफ से कि किस तरीके से ये मनाया जाता है। तो इसके बारे में अगर हम आपको जागरूक कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि हम इसको मना भी रहे हैं साथ ही साथ। तो कार्यक्रम में भाग लें, बौद्धिक संपदा से संबंधित करियर के बारे में जानें। ठीक है, और यहीं पे आज हम अपनी इस छोटे से इंफॉर्मेटिव जो वीडियो है इसको रोकेंगे और मिलेंगे अगले किसी वीडियोस के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।